नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अंकिता के परिजनों को 10 लाख देने का हेमंत सोरेन का ऐलान। dumka में जिंदा जलाई गई अंकिता कुमारी सिंह के परिजनों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 10 लाख रुपए की सहायता राशि देने का ऐलान किया है। उन्होंने ट्वीट किया है कि इस घृणित घटना के फास्ट ट्रैक निष्पादन का निर्देश दिया है। सीएम ने कहा है कि पुलिस महानिदेशक को निर्देश दिया गया है कि एडीजी रैंक के अधिकारी से मामले की जांच करवा कर जल्द से जल्द उसकी रिपोर्ट समर्पित करे। इससे पहले मुख्यमंत्री ने dumka घटना पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि dumka की घटना हृदय विदारक है। सभ्य समाज में ऐसी घटना के लिए जगह नहीं है। हमारी कोशिश होगी कि आरोपी को कड़ी सजा मिले। बता दें, अंकिता बेटी को भावभीनी श्रद्धांजलि दी। अंकिता के परिजनों को 10 लाख की सहायता राशि के साथ इस घृणित घटना का फास्ट ट्रैक से निष्पादन हेतु निर्देश दिया है। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत प्रदेश के कई जिलों में सोमवार को वर्षा हुई। Ranchi में दो बजे के बाद तेज बारिश शुरू हो गई। बता दें, कोकर, लालपुर, कटहल मोड़, बजरा, रातू रोड, कचहरी समेत कई जगहों पर वर्षा होने की वजह से लोगों को परेशानी हुई। मौसम विभाग ने चतरा, हजारीबाग, लातेहार, गढ़वा, देवघर, dumka, गिरिडीह, जामताड़ा, पाकुड़, बोकारो, साहिबगंज, गोड्डा, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम में वर्षा का पूर्वानुमान जारी किया है। कहा है कि इन जिलों में हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। इस दौरान 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं भी चलेगी। जैक बोर्ड ग्यारहवीं का रिजल्ट आज हो सकता है जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल इसी हफ्ता ग्यारहवीं का रिजल्ट जारी करेगा। इसके पहले कक्षा आठवीं और नौवीं का रिजल्ट जारी किया जा चुका है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो ग्यारहवीं का रिजल्ट आज जारी किया जा सकता है। रिजल्ट की घोषणा आधिकारिक वेबसाइट जैक रिजल्ट डॉट कॉम और JAC dot Jharkhand dot G O V dot in पर की जाएगी। हालांकि इस बारे में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से आधिकारिक तौर पर कोई घोषणा नहीं जारी की गई है। हेमंत सोरेन के ससुर का बयान, मेरी बेटी सत्ता संभालने के सक्षम। Jharkhand में चल रहे राजनीतिक उठापटक के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के ससुर ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि उनकी बेटी कल्पना सोरेन अपने पति की विरासत यानी Jharkhand की सत्ता की बागडोर संभालने में सक्षम है। हेमंत सोरेन के ससुर कैप्टन अम्पा मुर्मू ने यह भी उम्मीद जताई है कि उनके दामाद सभी आरोपों से मुक्त हो जाएंगे। बता दें, कैप्टन अम्पा मुर्मू ने पीटीआई से बातचीत में कहा है कि उनके दामाद Jharkhand के लोकप्रिय मुख्यमंत्री हैं, सभी आरोपों से मुक्त हो जाएंगे। बता दें कि कैप्टन अम्बा मुर्मू Jharkhand के पड़ोसी राज्य उड़ीसा के आदिवासी बहुल मयूरभंज जिले के रायरंगपुर के रहने वाले हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी वहीं की रहने वाली हैं।
अफ्रीकन स्वाइन फीवर से Ranchi में 800 सूअरों की मौत। Jharkhand की राजधानी Ranchi में अफ्रीकन स्वाइन फीवर से 800 से अधिक सूअरों की मौत हो गई है। एक अधिकारी ने यह भी जानकारी दी है कि उन्होंने बताया है कि 27 जुलाई के बाद से अब तक 800 से अधिक सूअरों की मौत हुई। राज्य के पशुपालन निदेशक शशि प्रकाश झा ने बताया है कि वर्ष फरवरी 2020 में सबसे पहले असम में अफ्रीकन स्वाइन फीवर की पुष्टि हुई थी। उन्होंने बताया कि इस बार बुखार से पालतू और जंगली दोनों सूअर प्रभावित हो रहे हैं। इसी महीने भोपाल स्थित National Institute of High Security Animal Disease में टेस्टिंग के लिए सैंपल भेजे गए थे। रिपोर्ट में अफ्रीकन स्वाइन फीवर की पुष्टि हुई है। अंकिता को न्याय दिलाएँगे सीएम हेमंत सोरेन। Jharkhand के dumka की बेटी अंकिता की पेट्रोल छिड़ककर हत्या मामले में मुख्य आरोपी शाहरुख के बाद अब नईम उर्फ छोटू खान भी पुलिस के शिकंजे में है। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने ट्वीट कर गहरा शोक जताया है। उन्होंने डीजीपी से बात कर बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर नाराजगी भी जताई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट कर भावभीनी श्रद्धांजलि देते हुए कहा है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट से इस मामले का निष्पादन होगा। मंत्री बन्ना गुप्ता व मिथिलेश ठाकुर समेत अन्य ने कड़ी से कड़ी सजा को लेकर हर संभव प्रयास की बात कही है। पत्थलगड़ी का बोर्ड हटाने से गुस्साए लोगों ने लगाया ताला। लातेहार जिला के महुआडांड़ में पत्थलगड़ी की तर्ज पर पांचवीं अनुसूची क्षेत्र में बाहरी लोगों का प्रवेश वर्जित का लगा बोर्ड प्रशासन द्वारा उखाड़ देने के विरोध हो रहा है। सोमवार को आदिवासी संगठन छेछारी परगना के तीन दर्जन से अधिक आंदोलनकारी जुलूस की शक्ल में नारा लगाते हुए अनुमंडल कार्यालय पहुँचे। यहाँ पहुँचने के बाद महुआडांड़ अनुमंडल कार्यालय, प्रखंड सह अंचल कृषि तकनीकी सूचना केंद्र भवन समेत जेएसएलपीएस कार्यालयों में ताला जड़ दिया। इस दौरान सभी कार्यालयों से अधिकारी समेत कर्मियों को बाहर निकाल कर ताला लगा दिया। इसके बाद सभी आंदोलनकारी धरने पर बैठ गए। अंकिता मामले में दूसरे आरोपी छोटू खान गिरफ्तार। dumka की बेटी अंकिता कुमारी की पेट्रोल छिड़ककर हत्या करने के मामले में पुलिस ने सोमवार को दूसरे आरोपी नईम उर्फ छोटू खान को गिरफ्तार किया है। इस बात की पुष्टि dumka एसपी अंबर लकड़ा ने की है। इससे पहले मुख्य आरोपी शाहरुख को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर जेल भेज चुकी है। इस हादसे के बाद से क्षेत्र में पुलिस प्रशासन की चौकसी बढ़ा दी गई है। बता दें कि dumka के जरुआडीह निवासी अंकिता कुमारी सिंह पर आरोपी शाहरुख ने पेट्रोल छिड़क कर जलाने की कोशिश की थी। मुख्यमंत्री बोले, हम इंतजार में हैं, राज्यपाल बताएँगे Jharkhand में क्या होगा। राज्य में राजनीतिक उथल पुथल की संभावनाओं के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अब राजकाज में मन लगा रहे हैं। सोमवार को भारी वर्षा के बावजूद मंत्रियों समेत उनका लाव लश्कर प्रोजेक्ट भवन सचिवालय पहुँचा। इससे कई दिनों बाद सचिवालय में रौनक दिखी। मुख्यमंत्री ने इस दौरान केंद्र सरकार के साथ साथ विरोधियों पर निशाना साधा।
चुनाव आयोग से आए निर्देश संबंधी सवाल पूछने पर उन्होंने कहा कि यह तो राज्यपाल रमेश बैस ही बताएंगे, वे भी इंतजार कर रहे हैं। मौजूदा स्थिति के विषय में ज़्यादा अच्छे से राजभवन ही बता पाएगा। Jharkhand में आठ विधायकों की कुर्सी खतरे में। Jharkhand में विधायकी गंवाने का खतरा सिर्फ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर नहीं बल्कि ऐसे नेताओं की लंबी फेहरिस्त है। बता दें, झामुमो में जहां हेमंत सोरेन, बसंत सोरेन, मिथिलेश कुमार ठाकुर की विधानसभा सदस्यता खतरे में है, वहीं भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी और समरी लाल की सदस्यता भी खत्म हो सकती है। यही नहीं, कांग्रेस के निलंबित विधायक इरफान अंसारी, नमन बिक्सल और राजेश कच्छप भी सदस्यता गंवाने की जद में आ सकते हैं। इन आठ विधायकों का मामला इस समय चुनाव आयोग और Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष न्यायाधिकरण में विचाराधीन है। सिर्फ देखना यह है कि कब किसकी बारी आती है। अंकिता हत्याकांड के विरोध में हिंदू संगठनों ने सीएम का पुतला फूंका। dumka में अंकिता हत्याकांड के विरोध में टावर चौक पर विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल समेत कई हिंदू संगठनों ने सीएम हेमंत सोरेन समेत हत्यारे का पुतला फूंका तथा सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने अंकिता के हत्यारे को जल्द से जल्द फांसी सजा दिलाने की मांग की। मौके पर बीजेपी ओबीसी मोर्चा के प्रदेश प्रवक्ता विनय सिंह ने कहा है कि अंकिता की जघन्य हत्या हुई है। हत्याकांड के मुख्य आरोपी को फांसी की सजा होनी चाहिए, जिससे इस प्रकार की घटना फिर न हो। एमडीएम के लिए केंद्र ने दिए तीन सौ उनहत्तर करोड़। Jharkhand शिक्षा परियोजना व Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने जिलों को राशि भेजने की तैयारी शुरू कर दी है। राशि के अभाव में मध्याह्न भोजन संचालन में परेशानी हो रही थी। दुकानदारों से उधार में सामान लेकर मध्याह्न भोजन का संचालन किया जा रहा था। स्कूलों को जून तक मध्याह्न भोजन की राशि दी गई थी। जुलाई व अगस्त के लिए राशि नहीं मिली थी। ज्ञात हो कि मध्याह्न भोजन योजना के तहत स्कूलों को चावल उपलब्ध कराया जाता है, अन्य सामग्री के लिए राशि दी जाती है। पीएम मोदी के खिलाफ और आक्रामक होंगे हेमंत। दिसंबर 2019 को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद हेमंत सोरेन ने मोराबादी मैदान में कहा था, मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं, वे मेरे भी प्रधानमंत्री हैं। मैं केंद्र के साथ सहयोग कर Jharkhand को देश के अग्रणी राज्यों में शामिल करूंगा। वहीं मार्च 2020 के बाद जब कोरोना के कारण लॉकडाउन में आर्थिक गतिविधियां ठप हो गई तो उन्होंने केंद्र सरकार को पत्र लिखकर जीएसटी में राज्य की हिस्सेदारी का 2500 करोड़ रुपए मांगे। केंद्र ने जब राज्य के 20 कोल ब्लॉक खनन की नीलामी की प्रक्रिया आगे बढ़ाई तो हेमंत सोरेन इसके खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय गए। राज्य के बकाया खनन रॉयल्टी का मुद्दा उठाते हुए एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए की मांग की। तनातनी लगातार बढ़ती रही है।
Jharkhand में वर्तमान राजनीतिक अस्थिरता को लेकर पुलिस अलर्ट। Jharkhand में चल रही राजनीतिक अस्थिरता को लेकर Jharkhand पुलिस अलर्ट है। राजभवन के फैसले के बाद कहीं कोई विधि व्यवस्था संबंधी संकट उत्पन्न न हो जाए, उस पर राज्य की खुफिया एजेंसी की भी नज़र है। सभी जिलों को यह निर्देश दिया गया है कि कहीं कोई विधि व्यवस्था संबंधी संकट की सूचना मिल रही है तो त्वरित कार्रवाई करे, कानून हाथ में लेने वाले से सख्ती से निपटे, इंटरनेट मीडिया पर भी नज़र रखे और अफवाह फैलाने वालों को चिन्हित कर उनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई करे। राज्यपाल ने राज्य की कानून व्यवस्था पर जताई चिंता। dumka की बेटी अंकिता की मौत पर सभी मर्माहत हैं। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने गहरा दुख एवं शोक व्यक्त करते हुए उनके परिजनों से बात कर उनके प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है। साथ ही राज्य में बिगड़ती कानून व्यवस्था पर गंभीर चिंता प्रकट करते हुए नाराजगी जताई। राज्यपाल ने इस घटना की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में करने की बात कहते हुए पीड़ित के परिवार को तत्काल दो लाख की राशि अपने विवेकाधीन अनुदान मद से देने की घोषणा की। बता दें कि इस मामले में पीड़ित के परिवार को सीएम हेमंत सोरेन ने दस लाख रुपए की सहायता राशि देने की घोषणा की। वहीं घोषणा के कुछ देर बाद ही dumka डीसी ने पीड़िता के परिजनों को चेक भी सौंपा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.